तो zara की विंटर कलेक्शन कवर करने की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी और हमेशा से ही भाई zara की प्राइसिंग काफ़ी कॉन्ट्राडिक्टरी रही है। तो मैं आज निकला हूँ आपको अपने साथ एक्सप्लोर कराने zara का winter haul. तो आओ देखते हैं क्या सही में भाई zara बहुत हाई प्राइस है या फिर वो अपनी क्वालिटी के अकॉर्डिंग हाई प्राइस है। तो भाई मैंने इस वीडियो में सारे अलग अलग सेक्शंस कवर करके दिखाए हैं, तो बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अगर आप चैनल पे नए हो तो भाई अभी से Manav Arora को सब्सक्राइब कर लो। So let's begin with the video. तो सबसे पहले एंटर होते ही मेरे को दिखी है डेनिम सेक्शन में ग्रे क्रॉप डेनिम जैकेट। सबसे पहले भाई प्राइस ही बताए थे इसका, तो इसका प्राइस रहने वाला है four nine five zero rupees. And अगर बात करें इसकी पूरी डिटेलिंग के बारे में तो भाई इसमें आपको थ्री ओपन पॉकेट्स देखने को मिल जाती है, जो इसकी लुक को काफी ज्यादा क्लासी बना देती है। वन मोर गुड थिंग कि इसमें आपको भाई ऑर्डिनरी बटन्स की जगह जिपर दी हुई है। एक प्लस साइज रहने वाला है ये। और बात करें कॉलर्स की तो ये आपको स्प्रेड कॉलर्स मिल जाते हैं और भाई ये काफी ज्यादा price to worth the money थी। फिर मेरे को देखिए एक और डार्क ग्रे डेनिम जैकेट, जिसमें सबसे पहले आपको भाई एक ब्लैक स्प्रेड कॉलर्स मिलने वाला है एंड इसकी जिप की क्वालिटी भाई काफी ज्यादा स्मूथ थी। फ्रंट साइड पर आपको भाई zipper and tic tac closure देखने को मिलेंगे पॉकेट्स के साथ एंड ये नीचे से भाई सिर्फ आपको स्टाइलिंग पार्ट था, ये कोई पॉकेट्स नहीं देखने को मिलेगी। बात करें अगर प्राइसिंग की तो ये आपको पड़ने वाली है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज, जो मेरे को थोड़ा सा भाई हाई प्राइस लगा। और फिर भाई मेरी नज़र पड़ी ये ब्लू डेनिम जैकेट के ऊपर। इसमें भाई आपको डार्क एंड स्काई ब्लू दोनों कलर कॉम्बिनेशन के भाई कंट्रास्ट देखने को मिलेगा। पूरी शर्ट के ऊपर आपको भाई जिपर एंड थ्रेड वर्क की डिटेलिंग हो रखी थी एंड इसमें भाई आपको टिक टैक बटन्स देखने को मिल जाएंगे। और बात करें अगर प्राइसिंग की तो इसका प्राइस रहने वाला है भाई फोर थ्री फाइव जीरो रुपीज़, जो कि भाई फिर भी ठीक था। और एक्सप्लोर करते करते फिर हम पहुंचे भाई पुल ओवर सेक्शन पर, जिसके जस्ट ऊपर भाई मैचेबल कलर्स में जॉगर्स लगे हुए थे, जो कि भाई विंटर्स में आप इजीली स्टाइल कर सकते हो दोनों को। और बात करें अगर प्राइसिंग के तो टू नाइन फाइव जीरो रुपीज़, जो कि भाई सही था इसके फैब्रिक की क्वालिटी के हिसाब से। अगर आप चाहो तो भाई आप पूरा एक कॉर्ड सेट बना सकते हो इन दोनों को बाय करके। नेक्स्ट पहुंचा भाई मैं जैकेट शर्ट सेक्शन पर, जहां पर मिली मेरे को ये बेस्ट और इतनी स्मूथ फैब्रिक में डिजाइन जैकेट शर्ट। और इसे देखते भाई मेरा तो दिल पूरा ही फिसल गया था इसके ऊपर। और बात करें अगर प्राइसिंग की तो इसका प्राइस रहने वाला है भाई फाइव नाइन फाइव जीरो रुपीज़। और बात करें अगर क्वालिटी वाइज तो भाई बहुत ज़्यादा वर्थ द मनी थी। एंड इसके फ्रंट में आपको एक ओपन पॉकेट देखने को मिल जाएगी एंड कॉलर्स इसके स्प्रेड में देख सकते हो। और fabric was just beyond words, बहुत ही स्मूथ फैब्रिक, मतलब भाई हाथ तो पूरा स्लिप हो रहा था। और ओवरऑल भाई पूरा वेलवेट टच देखने को मिल जाएगा, जो काफी अच्छे से भाई पूरी शर्ट पर पूरा स्मूथ फैब्रिक दिखाता है। उसके बाद मेरे को दिखी ये अमेजिंगली डिजाइन ब्राउन जैकेट। सबसे पहले तो इसका कलर शेड भाई मेरे को काफ़ी सही लगा एंड इसके अंदर भी आपको एक पॉकेट मिलने वाली है, मतलब काफ़ी मिनिमल डिटेलिंग थी। फ्रंट में दो फ्लैप पॉकेट्स देखने को मिल जाएगी एंड साइड में पॉकेट्स देखने को मिल जाएगी, जो कि भाई ओवरऑल वेरी गुड जैकेट। और भाई प्राइस की ज़्यादा टेंशन मत लो, क्योंकि भाई ब्लैक फ्राइडे सेल लगने वाली है लास्ट वीक ऑफ नवंबर में, तो फटाफट से शॉप कर लेना। अब चलते हैं भाई नेक्स्ट जैकेट की तरफ। Moving on to the next was this black puffer jacket. Puff की quality was just amazing and अंदर से पूरी पॉलिएस्टर में थी एंड इसका प्राइस था फोर थ्री फाइव जीरो रुपीज़, जो मेरे को थोड़ा सा इसकी क्वालिटी वाइज वर्थ नहीं लगा। And three basic solid colours में स्लीवलेस जैकेट्स भी मिल जाएंगी आपको।
Two nine five zero rupees के प्राइस पर। साथ जिपर भी मिलने वाली है एंड कैप भी अटैच मिल जाएगी इसमें आपको। अब चलते हैं भाई पुल ओवर के सेक्शन पर, जहां पर सबसे पहले था भाई ये पर्पल निटेड जंपर जिसकी प्राइसिंग थी भाई three double five zero rupees. No doubt इसकी क्वालिटी भाई ओके थी एंड इसके कफ पर आपको स्ट्रेच देखने को मिल जाएगा। काफी सारे कलर शेड्स अवेलेबल थे इसमें, जैसे कि white, brown, grey, baby pink. ये वाला पर्सनली भाई मेरे को काफी ज्यादा पसंद आया because of the texture and colour combination of the grey and black. बहुत ही क्लासी ऑप्शन था फोर थ्री फाइव जीरो रुपीज में। zara की पैंट कलेक्शन भी बहुत ज्यादा तगड़ी होने वाली है एंड यहाँ पर आपको वार्म पैंट्स भी अवेलेबल है which is a must have अगर आप भाई ओल्ड मनी से प्यार करते हो तो। जैसे कि आप चेकआउट करो ये बेज कलर पैंट्स एंड ये भाई काफी वार्म फैब्रिक में रहने वाली है। एंड बात करें अगर इसकी प्राइसिंग की तो ये आपको भाई फोर नाइन फाइव जीरो रुपीज में मिल जाएगी। एंड ये पैंट्स भाई आपकी ओल्ड मनी वाइब को बहुत ज़्यादा क्रेजी करने वाली है। तो फटाफट से भाई आप यहाँ पे आके शॉप कर लेना इन वार्म पैंट्स को और भाई काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी जब आप विंटर में इसको वेयर करोगे तो। नेक्स्ट मेरे को मिला भाई ये क्वार्टर से पुल ओवर जिसकी क्वालिटी नो डाउट भाई काफ़ी अच्छी थी एंड अंदर से पूरा इसका भाई फर वाला फैब्रिक मिलने वाला है। क्योंकि भाई एच एन एम का विंटर कलेक्शन भी एक्सप्लोर कर चुका हूँ तो भाई यहाँ से कम प्राइस है वहाँ पर, तो आप वहाँ से जाके भी सेम पुल ओवर ले सकते हो। तो चैनल पे जाके आप पूरी वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो एच एन एम की। आगे बढ़ने पर मिली भाई मेरे को ये वार्म शर्ट जिसका फैब्रिक भाई काफ़ी कम्फी एंड स्मूदिंग फील हो रहा था मेरे को स्किन पर। दोनों साइड्स पर आपको भाई पॉकेट्स देखने को मिल जाएंगी एंड साथ ही bold buttons and spread collars भी मिलने वाले हैं। आप इस शर्ट को लेयर करके भी इजीली पहन सकते हो और भाई एकदम आपको स्ट्रेचेबल फैब्रिक डिजाइन किया हुआ फैब्रिक मिल जाएगा। ऑल डे लॉन्ग इसमें आपको कंफर्टिंग फील होगा। और सिंस इस साल क्रॉप क्लोथिंग काफी ज्यादा ट्रेंड में रहने वाली है तो अगली मेरे को दिखी भाई ये क्रॉप्ड हुडी। इसके ऊपर मिनिमल सा आपको टेक्स्ट की डिटेलिंग देखने को मिलने वाली है। और भाई बात करें अगर इसकी प्राइसिंग की तो फोर थ्री फाइव जीरो रुपीज में रहने वाली है ये। अगर आप भाई स्ट्रीट स्टाइल पहनना थोड़ा सा ज्यादा प्रेफर करते हो तो ये आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट ऑप्शन रहने वाली है। पूरी हुडी एक वॉश इफेक्ट या फिर टेक्सचर में रहने वाली है। फिर नजर पड़ी भाई इस सॉलिड ब्राउन हुडी पर, इसका प्राइस था भाई फोर थ्री फाइव जीरो रुपीज जो मेरे को थोड़ा सा ओवर प्राइस लगा। एंड इसके कफ पर आपको पूरा स्ट्रेचर मिलेगा, हाउएवर नीचे से आपको स्ट्रेट कट में रहने वाली है एंड हैम पर आपको कोई भी स्ट्रेच नहीं मिलने वाला। इसमें और भी कलर शेड्स एंड एक वेरिएंट अवेलेबल था, जैसे कि आप चेकआउट कर सकते हो ये बेबी पिंक कलर एंड इसमें आपको भाई कंगारू पॉकेट्स देखने को मिल जाएगी at the pricing of double three five zero rupees, जो कि एक अच्छी डील है नो डाउट। अगली एक्सप्लोर करी भाई मैंने ये full sleeves polo T shirt, काफी भाई स्टैंडर्ड कॉलर्स थे एंड इसकी बात करें प्राइसिंग की तो double three five zero rupees में मिल जाएगी। ओवरऑल भाई fabric was just amazing and cuff पर इसमें भी आपको स्ट्रेचेबल मिलने वाला है। Navy blue and white colour का कॉम्बिनेशन काफी रेजोनेटिंग था। बाकी इसमें और भी कलर शेड्स अवेलेबल थे, प्लेन वेराइटी भी अवेलेबल थी, तो you can go for this one. अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ आप सभी का फेवरेट सेक्शन जो कि है भाई वर्सिटी जैकेट्स।
Just look at the colour, बहुत ही सुपर क्वालिटी थी जैकेट्स की। और भाई सबसे पहले भाई इसमें आपको प्लास्टिक टिक टैक बटन्स देखने को मिल जाएंगे। और अब बात करें भाई फैब्रिक की, तो इसमें आपको सेंटर से भाई पॉलिएस्टर रहने वाला है एंड स्लीव्स इसमें आपको भाई लेदर की मिलने वाली है एंड दोनों साइड्स पर आपको पॉकेट्स देखने को मिल जाएंगी। एंड जो इसके पैच प्रिंट्स थे भाई वो प्रॉपरली फिनिश के साथ अटैच थे। स्लीव्स पर आपको भाई डिजिट प्रिंटेड मिल जाती है एंड पर्सनली भाई this is the best from today's haul. तो आओ आपको ये वेयर करके दिखाते हैं। Just check out the look guys. तो भाई मैंने इसको एक वाइट टी शर्ट के ऊपर लेयर किया था, बहुत ही डैशिंग लुक क्रिएट हुई है। एंड इसके पूरे बैक पर भी आपको भाई फर पैच प्रिंटिंग देखने को मिल जाएगी एंड भाई पूरी जैकेट पर काफी सारे प्रिंट्स देखने को मिल जाएंगे। Totally in love with the detailing that the brand has done. ये एक ऐसा स्टाइल पीस है जिसको भाई आप स्टाइल करके मल्टीपल आउटफिट्स क्रिएट कर सकते हो। फिर मिली भाई ये second black and white colour varsity. तो ये एक हुडेड वर्सिटी रहने वाली है जहां पर कॉटन फैब्रिक की कैप मिलने वाली है और आपको भाई ग्रे कलर में रहने वाली है और इसके ऊपर आपको पैच वर्क भी देखने को मिल जाएगा। एक और चीज की भाई इसके अंदर भी आपको भाई एक स्टोरेज पॉकेट मिल जाएगी टिक टैक क्लोजर के साथ। यहाँ पर इस जैकेट में आपको भाई एक टेक्स्ट एम्ब्रॉयडरी कर रखा था जो कि भाई काफी ज्यादा क्रेजी लग रहा था। अगर बात करें इसके फैब्रिक की तो सेंटर से आपको पॉलिएस्टर फैब्रिक में रहने वाला है एंड स्लीव्स अगेन इसकी लेदर में रहने वाली है with the detailing of patch prints. Next मिली मेरे को ये जैकेट जो कि भाई स्वीट फैब्रिक में रहने वाली है एंड इसका प्राइस था भाई five nine five zero rupees. And इसके फ्रंट साइड पर आपको मिनिमल सा डिटेलिंग देखने को मिल जाएगी जो कि भाई टेक्स्ट एंड पैच प्रिंट की दोनों साइड पर आपको काफी स्पेशियस पॉकेट मिलने वाली है। ओवरऑल ये काफी ज्यादा कंफी एंड सेक्सी जैकेट्स रहने वाली है। फिर देखी मैंने एक टैन ब्राउन लेदर जैकेट, इसके फ्रंट साइड पर आपको दो अच्छी खासी स्टोरेज वाली पॉकेट्स देखने को मिल जाएगी। One more good part about this कि इसके भाई लोअर पार्ट पर आपको स्ट्रेचेबल स्ट्रिंग्स देखने को मिल जाएंगे जिससे भाई आप एडजस्ट भी कर सकते हो। और इसमें आपको भाई जिपर और टिक टैक बटन्स दोनों ही मिल जाएंगे जो कि भाई काफ़ी बढ़िया रहते हैं। बाकी और भी काफ़ी सारे शेड्स एंड वैरायटी अवेलेबल थी लेदर जैकेट्स में, जैसे कि आप चेकआउट करो ये टैन ब्राउन फर जैकेट। और इसका भाई पूरा मतलब जो पट्टा देखकर मुझे हंसी आई ना भाई, मैं क्या ही बताऊं। और उसके बाद मेरी नजर पड़ी इस bold button black leather jacket पर जिसका प्राइस था भाई seven double five zero rupees. बाकी भाई ये काफ़ी अच्छी थी and good quality of leather था इसमें। And last jacket of today's haul is this black bomber jacket जिसकी पफर की क्वालिटी भाई बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग थी। ऑनेस्टली भाई इतनी सर्दी पड़ रही है अब कि अब तो आपको लेनी पड़ेगी। तो ये इसका प्राइस था भाई eight double five zero rupees. तो भाई इन्वेस्ट कर लो मेरी तरफ से। तो भाई आपको zara का winter haul कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता के जाना। और ऐसी फैशन लाइफस्टाइल का कंटेंट देखने के लिए आप Manav Arora को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि भाई zara का पार्ट टू आए तो भाई वो भी कमेंट कर देना। ऐसी फैशन लाइफस्टाइल की रील्स देखने के लिए आप मेरे Instagram को फॉलो कर सकते हो, यहाँ पे आ रहा होगा। So this is Manav Arora, your own fashion guide, signing off in the next video. Bye bye.